नमस्ते आज हम देखेगे कि किस तरह से हम वाटेख लॉक यानि कि जलगड़ी को समय नापने के लिए सित्मार कर सकते हैं प्राचीन समय में लोग, रेथ, सुर्वची किरने, पानी तता अन्य चीचों का बड़ा चादाकी से सित्माल करके समय का ग्यान रखते हैं चलिए अब देखते हैं कैसे हम एक आसान से यंत्र बना के पानी की मज़़से समय नाप सकते हैं इस घड़ी को बनाने के लिए आवश्चिक चीज है एक खाली जार, प्लास्टिक कप, एक छुट्टी घंटी, डंडिया, कंपस या स्वी, पानी की बॉटल और एक प्लास्टिक कैप या धखकन step 1, make a hole at the bottom of the plastic cup and the cap using compass, सुई की मदद से ढबकन पे और प्लास्टिक कप के नीचे एक छेर कीजिए p माइब hour ol k घंटिक सुपेंगल ठीज के एक वा धचिक, तथी, पानी कर्द।, कर्क दोफ़ाराई नीचे का में लु commissions सटयाती, सुट्टी का में तो brushuję झावचाड़ earning एक आवचा है त conception Step 2, Lie the well to the cap using a thread, the length of the thread should be just less than the length of the cup, यानि दागे की मदद से घंटी को धबकन से बान दे, दागे की नमाई कब से थोड़ी सी कम होनी चाहिए. झाहिए. झाहिए. झाल झाल तो जब तक कप में पानी रहेगा तब तक धककन पानी में तेहरता रहेगा और घंटी का संतुलन डंडी पे बना रहेगा लेकिन क्योंकि हमने धागे की लंबाई कप की लंबाई से थोड़ी कम ली थी तो जैसे ही पानी खतम होने वाला होगा घंटी कप में गिड़ जाएगी हमको पता दग जाएगा कि हमारा समय पूरा हो गया खानी की घड़िया सबसे पुराने समय आपने वाले एंत्रों में से एक है यह एंशिंट एजिप्ट, ग्रीस और चाइना में 4000 सादों से इस्तमाद होती आ रही है इसे बनाने काफी आसान है और आप भी इसे अपने घल्पे आसानी से बना सकते हैं आशा करता हो आपको यह वीडियो पसंदा है करता है